रेवाड़ी में चल रही pandit pradeep mishra की कथा का आज चौथा दिन था। आज भी बड़ी संख्या में श्रद्धालु कथा सुनने के लिए पंडाल में पहुंचे। कल शनिवार को रेवाड़ी में कथा का अंतिम दिन है। कथा के अंतिम दिन कथा के समय में भी बदलाव किया गया है। बता दें कि रेवाड़ी शहर के सेक्टर 18 स्थित हुडा ग्राउंड में shri shiv mahapuran katha की जा रही है। pandit pradeep mishra सीहोर वाले कथा कर रहे हैं। उनके मुख से कथा सुनने के लिए दूर दूर से श्रद्धालु रेवाड़ी आए हुए हैं। काफी लोग पंडाल में रुके हुए भी हैं। रेवाड़ी में 19 मार्च से चल रही कथा के टाइम टेबल में भी कथा के अंतिम दिन बदलाव किया गया है। 19 मार्च से लेकर 22 मार्च तक कथा का समय दोपहर 1 बजे से शाम 4 बजे तक रहा, लेकिन कल शनिवार 23 मार्च को कथा के अंतिम दिन सुबह 8 बजे कथा शुरू होगी और 11 बजे तक की जाएगी। यहाँ आपको बता दें कि जब से कथा शुरू हुई है तब से शाम 4 बजे के बाद रोजाना शहर में जाम जैसे हालात बने रहते हैं, क्योंकि कथा स्थल पर रोजाना बड़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं। रेवाड़ी और आसपास के लोग रोजाना कथा सुनने के लिए पहुंचते हैं और फिर वापस घर लौटते हैं, तो शहर में जाम जैसे हालात बन जाते हैं।